Hello friends, welcome to Pradeep Samele classes. Pradeep Samele classes में आपका स्वागत है। तो इस क्लास में मैं बताने वाला हूं counting of figures, ठीक है। तो counting of figures में चार तरह से क्वेश्चन बनते हैं। एक तो बनता है counting of straight lines, दूसरा बनता है counting of ट्रायंगल्स, तीसरा बनता है counting of स्क्वायर और, और रेक्टेंगल, और चौथा बनता है counting of सर्कल्स। तो इस वीडियो में मैं counting of straight lines बताने जा रहा हूं और बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, तो पूरी क्लास में हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। ये क्वेश्चन वन देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, नीचे दी गई आकृति में कितनी सरल रेखाएं हैं, how many lines are here in the following figures, ठीक है। तो इसको करने से पहले हम एक चीज़ समझ लेते हैं। देखिए बिल्कुल सरल सा क्वेश्चन एक लेते हैं ताकि आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाए। देखिए यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि ट्रायंगल है, तो ट्रायंगल में कितनी lines होती हैं, तीन lines होती हैं। देखिए एक और ये दो और ये तीन, तो हम देखते ही बता सकते हैं कि इसमें थ्री straight lines हैं। इसी तरह अगर ये figure है मान लीजिए, तो इसमें हम count करेंगे तो एक लाइन तो देखिए ऐसे में होगी एक, और एक ये लाइन है दो, और एक ये लाइन है तीन, और एक ये लाइन है चार। मतलब कुछ छोटी-छोटी जो figures होती हैं उनको हम आसानी से ही count करके बता सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे कॉम्प्लिकेटेड figures आएंगी तो उनमें हमें डिफिकल्ट होगा। तो सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि सरल रेखाएं यानी straight lines जो है कितने प्रकार की होती हैं और उनको सिस्टमेटिक तरीके से हम कैसे count करें ताकि हमारा समय भी बचे और क्वेश्चन भी गलत ना हो। तो चलिए करते हैं शुरुआत। तो straight lines जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि तीन प्रकार की होती हैं, क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल, ऊर्ध्वाधर वर्टिकल और तिरछी यानी स्लेंटिंग। तो हॉरिजॉन्टल को हम एच से संबोधित करेंगे, वर्टिकल को वी से और स्लेंटिंग को एस से करेंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे हम ये lines भी बता देते हैं कि क्षैतिज यानी हॉरिजॉन्टल लाइन ऐसी आड़ी रेखाएं होती हैं, ऐसी पड़ी हुई रेखाएं होती हैं, और जो ऊर्ध्वाधर यानी वर्टिकल जो lines होती हैं वो ऐसी खड़ी होती हैं, ठीक है, इस तरह से खड़ी होती हैं, और स्लेंटिंग जो लाइन होती हैं वो तिरछी होती हैं, या तो ऐसे में तिरछी होगी या ऐसे में तिरछी होगी। चलिए अब ये इस क्वेश्चन को करते हैं। तो इस क्वेश्चन में सबसे पहले हम क्रम से चलते हैं, पहले हम हॉरिजॉन्टल लाइन देखते हैं। सो हॉरिजॉन्टल lines हम count करते हैं तो एक, फिर यहाँ पे देखिए ये दो, तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल में दो ही लाइन है तो हम यहाँ पे लिख देंगे कितना, टू लिख देंगे, तो यहाँ पे हमने लिख दिया टू। अब इसके बाद में हम वर्टिकल देखेंगे। सो वर्टिकल में देखिए यहाँ पे वर्टिकल, यहाँ पे एक ये हो गई वर्टिकल, और एक ये वर्टिकल हो गई, यानी वर्टिकल कितनी lines हैं, one two, so two lines vertical हैं, सो वर्टिकल हम यहाँ पे लिख देते हैं टू। अब हम बात करते हैं स्लेंटिंग lines की। सो स्लेंटिंग lines में देखिए एक तो ये स्लेंटिंग लाइन है और इसमें आपको ध्यान रखना है ये पूरी यहां से लेके और यहां तक, मतलब पूरी इस तरह से ये पूरी लाइन को हम एक count करेंगे, वन count करेंगे, और यहां से लेके और पूरी यहां तक ये दूसरी वाली हो गई। तो स्लेंटिंग lines कितनी है, एक और ये दो, तो दो लाइन स्लेंटिंग है, तो हम स्लेंटिंग में दो लिखेंगे और यहाँ पे टोटल कर लेते हैं दो दो चार दो छः। ये हम लिख के बता रहे हैं, जब आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप मुंह जवानी कर पाएंगे ये, ठीक है। लेकिन इसमें नज़र रखनी है आपको, नज़र को बिल्कुल ध्यान से रखना है, कोई भी लाइन छूट ना जाए, क्योंकि एक लाइन छूटने से ही आपका क्वेश्चन गलत हो सकता है, हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़े और आगे आगे थोड़ा अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेते हैं। अब देखिए ये क्वेश्चन है, इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें हॉरिजॉन्टल lines देखनी है। सो हॉरिजॉन्टल लाइन में देखिए एक, फिर ये दो, फिर ये तीन, और देखिए पूरी पूरी लाइन यहां से यहां तक लेना है, बीच में count नहीं करना कि यहां से यहां तक एक और यहां से यहां तक एक, गलत हो जाएगा। तो ये हो गया एक दो तीन हो गई, तीन के बाद ये चार और चार के बाद ये पांच। इसीलिए हमने अलग अलग कलर से बनाई है ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। तो हॉरिजॉन्टल lines कितनी हो गई, पांच हो गई, ठीक है। तो पांच हम यहाँ पे लिख लेते हैं, तो यहाँ पे क्या लिख लेंगे हम, ये पांच, ठीक है। उसके बाद में अब हम वर्टिकल lines पे आते हैं, तो वर्टिकल lines देखिए एक तो ये है और एक ये है, दो lines हैं वर्टिकल, तो वर्टिकल lines दो ही हैं, तो हम यहाँ पे वर्टिकल lines में इसके सामने दो लिख लेते हैं, ठीक है। अब उसके बाद में स्लेंटिंग लाइन देखिए, तो स्लेंटिंग के लिए हम यहाँ से चलेंगे, तो स्लेंटिंग यानी यहाँ से एक लाइन ये है पूरी और यहाँ से यहाँ तक पूरी लाइन लेना है, और दूसरी लाइन यहाँ से लेके और पूरी यहाँ तक, मतलब ये वाली, तो ये दो स्लेंटिंग हैं। कितनी है स्लेंटिंग लाइन, दो हैं। और इसमें ध्यान रखें, देखिए हम एक पॉइंट ले रहे हैं कोई भी, वहीं से counting कर रहे हैं। जैसे हमने यहां से पॉइंट लिया था ये वाला, तो ये वाला पॉइंट लिया था, तो हमने यहां से गिना one two three four five, horizontal में हमने फाइव लिख दिया। फिर वर्टिकल लाइन में हमने यहां से ही गिना वन और टू, और उसके बाद में हमने स्लेंटिंग लाइन में भी यहां से count किया वन और यहां से ये टू। तो इस तरह से टोटल कितने हो गए, पांच दो सात और दो नौ, यानी टोटल लाइन कितनी हो गई, नाइन हो गई। चलिए अगली वाली figure की तरफ बढ़ते हैं। देखिए इसमें हॉरिजॉन्टल लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन को देखिए ध्यान से, हॉरिजॉन्टल लाइन इसमें कितनी है, एक तो ये है पूरी लंबी हॉरिजॉन्टल लाइन यहां से यहां तक, और एक ये है पूरी लंबी हॉरिजॉन्टल लाइन यहां से यहां तक। स्टार्टिंग से एंड पॉइंट तक लेंगे, ये बीच बीच में टुकड़े करके नहीं लेंगे हम, straight लाइन पूरी जहां तक straight गई है, ठीक है, वहां तक लेंगे। तो ये दो हो गई, तो हम यहाँ पे टू लिख देंगे, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल यानी एच के सामने हमने टू लिख लिया। अब देखिए अब हमें वर्टिकल lines का पता करना है, तो वर्टिकल में एक, फिर यहां आ जाइए दो, फिर यहां आ जाइए तीन, फिर यहां आ जाइए चार, तो कितनी हो गई है, चार लाइनें हो गई, तो यहां पे हम फोर लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद में स्लेंटिंग पे आते हैं, तो हम इस पॉइंट से ही count कर रहे थे, तो यहीं से शुरू करेंगे हम। तो स्लेंटिंग में देखिए सबसे पहले ये ये आएगी यहां से यहां तक, ये जो डायगोनल टाइप का दिख रहा है आपको, स्लेंटिंग लाइन पूरा यहां से लेके और यहां तक एक, ठीक है। स्लेंटिंग में कहां से, यहां से लेके और पूरा यहां तक इस तरह से आएगा, और इसी तरह यहां से लेके पूरा यहां तक, तो ये हो गया दो, देखिए वन फिर टू। अब देखिए यहां से लेके पूरा यहां तक थ्री, फिर इधर से लेके इधर तक फोर, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक फाइव, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक सिक्स। तो इस तरह से कितनी हो गई, one two three four five six. तो ये कितनी हो गई, सिक्स हो गई स्लेंटिंग lines. तो स्लेंटिंग लाइन सिक्स हो गई और छः चार दस दो बारह यानी ट्वेल्व यहाँ पे आंसर आ गया। तो अब कोई कहता है कि इस आकृति में कितनी सरल रेखाएं हैं, तो हम कहेंगे बारह। ठीक है, तो इस तरह से इसका आंसर हो गया। अब चलिए बढ़ते हैं अगले वाले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए इस क्वेश्चन में भी वही करेंगे हम। सबसे पहले horizontal lines, so horizontal lines देखते हैं। यहाँ से देखिए इस पॉइंट से हम स्टार्ट कर रहे हैं ऊपर से, तो यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक एक, फिर यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक दो, फिर यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक तीन। ठीक है, ये हो गई हमारी कितनी, तीन लाइनें हो गई। तो तीन हमारी हॉरिजॉन्टल हो गई, तो हम तीन हॉरिजॉन्टल ले लेते हैं। उसके बाद हम वर्टिकल पे ध्यान देंगे। अब वर्टिकल में देखिए एक तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक वर्टिकल, फिर यहाँ से लेके पूरी यहाँ तक ये भी वर्टिकल, और फिर यहाँ से लेके पूरी यहाँ तक ये भी वर्टिकल। तो वर्टिकल लाइनें कितनी हैं, तीन है, तो ये ये भी हम लिख लेते हैं यहाँ पे तीन। अब हमें स्लेंटिंग की बात करनी है, तो स्लेंटिंग के लिए हम इस पॉइंट से चलते हैं। देखिए यहाँ से चलते हैं, यहाँ से चलते हैं, तो स्लेंटिंग के लिए हम यहाँ से देखिए एक, स्लेंटिंग के लिए एक तो ये आ जाएगी, एक हो गया, और यहाँ से यहाँ तक ये दो, स्लेंटिंग दो हो गई, और स्लेंटिंग फिर यहाँ से लेके यहाँ तक ये तीन, और यहाँ से लेके यहाँ तक ये चार, मतलब स्लेंटिंग में कितनी आ गई, चार आ गई। तो टोटल कितना हो गया, चार तीन सात तीन दस, यानी टोटल हो गई कितनी, दस। तो इस तरह से अपन ने निकाल लिया। देखिए बिल्कुल आसानी से हम निकाल सकते हैं, बस आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तो बहुत जल्दी जल्दी निकालेंगे। देखिए अब चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं। अब देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, यहाँ पे क्या है, सबसे पहले हम हॉरिजॉन्टल, सो हॉरिजॉन्टल में देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक एक, फिर इधर से लेके ये मिडिल में है पूरी लंबी दो हो गई, और फिर ये नीचे की तरफ यहाँ से लेके यहाँ तक ये तीन हो गई, ठीक है, तीन लाइनें हो गई, तो तीन हॉरिजॉन्टल लाइनें हैं straight lines, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं थ्री। अब हम क्या करेंगे, वर्टिकल की तरफ ध्यान देंगे। सो वर्टिकल देखिए यहाँ से लेके और ये नीचे जा रही है, वर्टिकल मतलब खड़ी रेखा, तो खड़ी रेखा एक, फिर खड़ी रेखा ये मिडिल में है दो, और खड़ी रेखा इस तरफ ये है ये तीन, तो खड़ी रेखाएं कितनी हो गई, एक दो तीन, तो तीन रेखाएं हो गई और तीन यहाँ पे हम लिख देते हैं। तो अब स्लेंटिंग lines count कर लेते हैं। तो स्लेंटिंग lines के लिए देखिए यहाँ पे स्लेंटिंग लाइन एक तो ये यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से शुरुआत करते हैं, यहाँ से यहाँ तक एक, फिर यहाँ से यहाँ तक दो, और फिर यहाँ से पूरी ये यहाँ तक गई है, देखिए तीन, ये पूरी लाइन एक लाइन मानी जाएगी, ठीक है, इसको दो count मत कर लेना, एक ही लाइन है ये, तीन हो गई, और फिर यहाँ से लेके पूरी यहाँ तक ये हो गई कितनी, चार, और फिर यहाँ से लेके यहाँ तक पांच, और यहाँ से यहाँ तक छह, यानी टोटल स्लेंटिंग लाइन कितनी हो गई, छह।
तो छः तीन नौ और तीन बारह, तो इस तरह से ये बारह लाइनें हो गई। ठीक है, तो इस तरह से हम कोई भी आकृति हो हम आसानी से कर सकते हैं। अब चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, ये थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड है। अब देखते हैं इसमें हॉरिजॉन्टल lines को देखते हैं, हॉरिजॉन्टल lines कितनी है। देखिए पहले यहाँ से हम पॉइंट को यहाँ से निर्धारित कर रहे हैं, यहाँ से counting शुरू कर रहे हैं, तो ये एक पूरा यहाँ से यहाँ तक। फिर दूसरी में देखिए ध्यान देना है, दूसरी में यहाँ से लेके और इस पॉइंट तक लेना है पूरा, मिडिल में देखिए पूरी लंबी लाइन है ये, ठीक है, तो ये हो गई दो, और यहाँ पे नीचे की साइड में ये तीन, यानी हॉरिजॉन्टल कितनी है, तीन है, तीन straight lines हैं, थ्री straight lines हैं। अब देखिए अब आते हैं हम वर्टिकल की तरफ। सो वर्टिकल में देखिए, वर्टिकल में यहाँ से चलेंगे, ये खड़ी लाइन एक, फिर खड़ी लाइन यहाँ मिडिल में है देखिए दो, और खड़ी लाइन यहाँ पे है तो ये हो गई कितनी, तीन। तो ये तीन खड़ी लाइनें हैं, मतलब वर्टिकल लाइन कितनी है, तीन है, तो यहाँ पे हम तीन लिख देते हैं। अब हम स्लैंटिंग की बात करेंगे, स्लैंटिंग को बड़ी ध्यान से गिनना है, इसमें गड़बड़ी हो सकती है। ठीक है, तो स्लैंटिंग lines को हम count करते हैं, तो सबसे पहले हम यहीं से count करेंगे, तो एक ये पूरी डायगोनल लेंगे, पूरी डायगोनल लेंगे, ठीक है, एक count करेंगे इसको। ठीक है, straight लाइन बिल्कुल सीधी सीधी जा रही है जहां तक, वहां तक एक count करते हैं। अब यहां से देखिए ये दूसरी वाली डायगोनल यानी दो हो गई, और फिर यहां से ये देखिए बीच से एक स्लेंट लाइन गई हुई है और यहां से लेके और यहां तक गई हुई है, तो ये हो गई तीन। अब इधर देखिए नीचे भी एक स्लेंटिंग लाइन गई हुई है यहां से लेके और पूरी यहां तक, तो ये कितनी हो गई चार। अब बची हैं ये दो, एक तो ये बची यहां से यहां तक, तो ये कितनी हो गई पांच, और यहां से यहां तक कितनी हो गई छह। मतलब count कर लिया अपन ने एक दो तीन चार और पांच और छह, तो छह जो है ये स्लेंटिंग लाइन हो गई, तो छह तीन नौ तीन बारह, तो इस तरह से ये बारह हो गई। ठीक है, कितनी हो गई, बारह हो गई। अच्छा चलिए अब बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए ये क्वेश्चन इस प्रकार से है, तो इसको देखते हैं हम सबसे पहले हॉरिजॉन्टल लाइन। हॉरिजॉन्टल लाइन में देखिए यहां से एक, फिर ये यहां से यहां तक दो, तो इसमें दो ही हॉरिजॉन्टल लाइन है, तो यहाँ पे दो लिख लेते हैं। फिर उसके बाद में हम आते हैं वर्टिकल पे। सो वर्टिकल देखिए यहाँ से वर्टिकल के लिए यहाँ से एक तो ये गई है, तो एक हो गई, और ये पूरी मिडिल में देखिए इस पॉइंट से लेके और इस पॉइंट तक पूरी एक ही लाइन count करेंगे मिडिल में, पूरी लंबी लाइन ये है, तो ये कितनी हो गई वन टू, और यहाँ पे एक इस साइड में भी एक ये वर्टिकल लाइन है, तो ये हो गई थ्री, तो वन टू थ्री। इसीलिए हमने अलग-अलग कलर से किया है lines को, ताकि आपको क्लियर कट समझ में आ जाए, ठीक है, कि वर्टिकल लाइन कितनी है, हॉरिजॉन्टल कितनी है और स्लेंट lines कितनी है, स्लेंटिंग lines कितनी है। अब चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे इस पॉइंट से करते हैं टॉप से, तो यहाँ पे देखिए हमें स्लेंटिंग लाइन करनी है, तो स्लेंटिंग लाइन में देखिए यहाँ पे एक ये हो गई, फिर यहाँ से देखिए ये दो यहाँ तक हो गई। अब यहाँ पे आ जाइए, तीन यहाँ तक, और फिर यहाँ से यहाँ तक ये चार, और फिर यहाँ से यहाँ तक ये चले जाएं यहाँ तक तो ये हो गई पाँच, और ये पूरी यहाँ से यहाँ तक छः, यानी कितनी है छः, तो ये छः हो गई, तो इनको छः लिख देते हैं, और छः तीन नौ और दो ग्यारह, तो कितनी हो गई ये ग्यारह straight lines हो गई। ठीक है, तो इस तरह से ये count कर लिया हमने। अब देखिए और आगे बढ़ते हैं। इस figure को देखिए, बहुत ही बढ़िया figure है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये, और इसमें अक्सर, अ, स्टूडेंट्स गलती कर जाते हैं, तो इसको बिल्कुल ध्यान से देखना है। देखिए how many lines in the following figure, नीचे दी गई आकृति में कितनी सरल रेखा है। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे हॉरिजॉन्टल। सो हॉरिजॉन्टल में देखिए क्रम से चलेंगे अपन, यहां से ले रहे हैं तो यहां से पूरी रेंज, मतलब हमें अपनी आई साइड को एकदम एक्सटेंड कर देना है, एकदम फैला देना है चारों तरफ, इस पूरे चित्र के इर्द गिर्द फैला देना है ताकि कोई भी चूक ना हो सके। तो ठीक है, तो अब हॉरिजॉन्टल में देखिए एक यहां से यहां तक एक, अब देखिए यहां से ये दूसरी वाली, क्योंकि हम क्रम से डाउन में चल रहे हैं ताकि कोई मिस्टेक ना हो। देखिए ये यहां से यहां तक दो, ठीक है। अब ये वाली बीच में यहां चू-, छूट जाती है कई बार, तो इसको लेना है तीन यहां से यहां तक, फिर चार ये वाली देखिए ये भी हॉरिजॉन्टल लाइन है, यहां से यहां तक चार, और फिर यहां से यहां तक पांच, और यहां से यहां तक छह, ठीक है, और ये नीचे वाली, सबसे नीचे वाली यहां से यहां तक ये सात। तो देखिए अगर आप क्रम से गिनेंगे तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी। आप, अ, क्या किया अपन ने कि यहां से पॉइंट लिया और टॉप टू बॉटम क्रम से चलते गए, ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, तो आसानी से one two three four five six seven, तो हमने यहां पे लिख देते हैं सेवन। ठीक है, अब हम चलते हैं वर्टिकल की तरफ। सो वर्टिकल को भी ध्यान से देखें। देखिए वर्टिकल यहां से चलेंगे तो ये खड़ी लाइन है एक, देखिए वर्टिकल में ये है, तो इसको पहले एक लाइन हो गई। अब देखिए यहां पे आइए, ये दूसरी लाइन हो गई, फिर यहां पे आइए, क्रम से चलना है, तीसरी लाइन, फिर यहां पे ये चौथी लाइन, पूरी लंबी लाइन है चौथी वाली, ये लंबी लाइन है, और फिर ये छोटी लाइन ये वाली। देखिए तो यहां से कितनी हो गई, one two three four five, और एक ये वाली, ये वाली, तो कितनी हो गई, सिक्स हो गई, one two three four five और सिक्स। तो वर्टिकल लाइन कितनी हो गई, सिक्स हो गई। तो हम यहाँ पे वर्टिकल लाइनें सिक्स लिख देते हैं। ठीक है, अब वर्टिकल लाइनें सिक्स हो गई। कई बार क्या होता है जब हम गलती करते हैं तो कैसे होता है, वर्टिकल में हम कई बार तीन लिख देते हैं और फिर बाद में हमें ध्यान में आता है तीन, और अगर नहीं आया ध्यान तो एक आध छूट भी सकती है, तो इसलिए हमें ध्यान से करना है इस क्वेश्चन को। अब हमारे पास सिर्फ स्लेंटिंग लाइन का counting रह गया है। सो स्लेंटिंग लाइन में एक तो हम ये देख पा रहे हैं यहाँ से और एक नीचे की साइड में ये देखिए तिरछी रेखा है, तिर्यक रेखा, तिरछी रेखा है, तो ये स्लेंटिंग लाइन कितनी है, दो, तो स्लेंटिंग लाइन यहाँ पे हमने लिख दिया दो, और सात और छह तेरह और दो पंद्रह, यानी कितनी हो गई पंद्रह। तो इस तरह से ये हमारा आंसर आ गया। कितनी लाइनें हैं इसमें, इस चित्र में, इस figure में पंद्रह। अब देखिए अगला वाला क्वेश्चन और देखते हैं। तो देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप ध्यान से समझिए। पहले तो हम ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उसके बाद ये करेंगे। तो इसको करते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमें हॉरिजॉन्टल यानी एच, तो एच for हॉरिजॉन्टल, तो यहाँ पे देखिए यहाँ से यहाँ तक एक, फिर ये वाली लाइन यहाँ से पूरी यहाँ तक जाएगी दो, ठीक है, दो, तो कितनी हो गई हॉरिजॉन्टल लाइन, दो हो गई, तो हम यहाँ पे दो लिख देते हैं। अब देखिए वर्टिकल लाइन count करिए, वर्टिकल यहाँ से इसी पॉइंट से कर रहे हैं हम, वर्टिकल में देखिए यहाँ से एक, और ये मिडिल से पूरी लंबी लाइन है ये, ये दो, यह ध्यान रखना ये पूरी लंबी लाइन एक count होगी, तो एक दो और ये वाली तीन, तो कितनी हो गई वर्टिकल, तीन लाइन हो गई, तो वर्टिकली तीन लाइन हो गई, यहाँ पे लिख देते हैं। अब देखिए स्लेंटिंग लाइनें हमें देखनी है, तो स्लेंटिंग लाइनें हम देख सकते हैं, तो यहाँ पे स्लेंटिंग लाइन है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पे एक, ठीक है, उसके बाद में दो, ये वाली, फिर यहाँ पे देखिए डायगोनल्स बन रहे हैं तीन और ये चार, तो चार स्लेंटिंग लाइन है, एक दो तीन और ये चार, तो कितनी लाइनें हैं, चार हैं, तो स्लेंटिंग में चार लाइनें straight लाइनें हैं, तो यहाँ पे चार लिख देते हैं, चार तीन सात और दो नौ, ठीक है, चार तीन सात दो नौ। अब इस वाली figure को देखते हैं, इस वाली figure को बिल्कुल ध्यान से करना है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हम हॉरिजॉन्टल lines को देखते हैं। हॉरिजॉन्टल में एक इस पॉइंट से ले रहे हैं हम, एक, उसके बाद यहां देखिए ये हॉरिजॉन्टल है दो, उसके बाद ये नीचे की तरफ हॉरिजॉन्टल है, तो ये कितनी हो गई हॉरिजॉन्टल, एक दो और तीन, तो हॉरिजॉन्टल कितनी हो गई तीन, तो यहां पे हम लिख देते हैं थ्री। अब आते हैं वर्टिकल की तरफ। सो वर्टिकल में देखिए, अब वर्टिकल में यहां से चलेंगे अपन, तो एक तो ये छोटी वर्टिकल लाइन है, ये खड़ी लाइन एक, और ये जो मिडिल में है ना ये बहुत बड़ी लाइन है, इसमें कंफ्यूज ना हो, ये बिल्कुल straight लाइन है पूरी, यहां से लेके पूरी यहां से लेके और यहां तक पूरी एक straight लाइन है, तो इसको एक लाइन count करेंगे, तो एक दो और ये छोटी लाइन एक और है वर्टिकल तीन, यानी टोटल कितनी लाइनें हो गई यहाँ पे तीन हो गई वर्टिकल। तो बस यही ध्यान देना है अपने को, ध्यान से करना है, ठीक है। उसके बाद में अब हम आते हैं स्लेंटिंग लाइन पे। सो स्लेंटिंग लाइन पे देखिए यहां से चलेंगे, यहां से एक, अब इधर देखिए ये दो, अब यहाँ से ध्यान रखना है, यहाँ पे अक्सर गलती होती है, यहाँ से लेके और पूरी यहाँ तक, इस पॉइंट तक, इस पॉइंट से लेके और इस पॉइंट तक एक लाइन है, ये straight लाइन, तो इसको पूरा एक count करेंगे तो वन टू और ये क्या हो जाएगी थ्री, और यहाँ पे भी ऐसे ही करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन count करेंगे तो ये हो जाएगी फोर। तो वन टू थ्री फोर। अब देखिए यहाँ पे ये वाली लाइन फाइव और ये वाली लाइन सिक्स, यानी कितनी हो गई, स्लेंटिंग लाइन सिक्स हो गई। तो इस तरह से छः तीन नौ और छः तीन नौ और तीन बारह, तो इस तरह से कितनी लाइनें हो गई, टोटल लाइनें हो गई बारह। ठीक है, अब देखिए और क्वेश्चन देखते हैं अपन। ये क्वेश्चन देखिए, ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन अक्सर ट्रायंगल्स के counting में आता है, लेकिन सरल रेखाओं में भी कभी-कभी आ जाता है, इसलिए हमने इस क्वेश्चन को इसमें लिया है। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल में देखिए यहाँ से, यहाँ से ही count करेंगे अपन, तो एक, फिर यहाँ से ये दो पूरा लेंगे यहाँ से यहाँ तक पूरा, और ये यहाँ से यहाँ तक पूरा तीन, और ये इस कोने से लेके इस कोने तक पूरा ये चार, straight लाइन है पूरी ये, तो वन टू थ्री फोर, यानी हॉरिजॉन्टल लाइन कितनी हो गई, चार। अब हमें वर्टिकल लाइन देखनी है, so vertical line, vertical line इसमें दिख रही है क्या? बिल्कुल नहीं दिख रही है। तो अब इसमें स्लेंटिंग लाइन ही है, सारी की सारी लाइनें कैसी हैं, स्लेंटिंग लाइन है। तो स्लेंटिंग लाइन में देखिए, अब यहाँ पे जरूरी नहीं है, हम ऊपर से भी count कर सकते हैं, नीचे से भी count कर सकते हैं, तो इसको हम नीचे से भी count करेंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर हमें क्रम से करना पड़ेगा, कोई भी लाइन छूटनी नहीं चाहिए। तो मान लीजिए अगर हम यहाँ से करते हैं इसकी counting, तो यहाँ पे एक, फिर यहाँ से यहाँ तक की ये पूरी ध्यान रखना है, यहाँ से यहाँ तक पूरा ये दो, फिर यहाँ से यहाँ तक पूरा तीन, और ये यहाँ से यहाँ तक पूरा ये चार। ठीक है, तो ये हमने नीचे से count किया, पर ध्यान से हम देखते जा रहे हैं कि कोई भी लाइन छूट ना जाए। देखिए एक, दो, तीन और ये चार, चार स्लेंटिंग हो गई। अभी चार स्लेंटिंग हमें और दिख रही है। देखिए यहां से ये एक, ये छोटी वाली स्लेंटिंग लाइन तिरछी रेखा है, तो ये क्या हो गई पांच, और यहां से यहां तक ये पूरी लाइन है, तो ये कितनी हो गई, ये हो गई छह, और यहां से यहां तक ये एक लाइन count करेंगे हम सात, और यहां से यहां तक ये एक लाइन count करेंगे आठ। तो इस तरह से पूरी टोटल आठ स्लेंटिंग लाइन हो गई। तो ये आठ यहाँ पे हम लिख देते हैं और आठ और चार को जोड़ेंगे तो कितनी हो जाएंगी बारह। तो इस तरह से टोटल जो सरल रेखाएं हमारी इस figure में कितनी हो गई, ट्वेल्व हो गई। ठीक है, अब एक क्वेश्चन और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हॉरिजॉन्टल देखते हैं। हॉरिजॉन्टल में देखिए यहां से इस पॉइंट से चल रहे हैं हम, यहाँ से पूरा यहाँ तक एक लाइन count करेंगे, यहाँ से लेके और यहाँ तक पूरा एक लाइन, दो हो गई, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा एक लाइन, तीन, और यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक ये चार, तो कितनी हो गई ये? चार हो गई। तो हॉरिजॉन्टल में कितनी हो गई? चार, तो हॉरिजॉन्टल में हम चार ले लेते हैं। अब हम वर्टिकल की बात करते हैं, तो वर्टिकल में देखिए, वर्टिकल में यहाँ से चलेंगे, ये देखिए ये खड़ी लाइन है यहाँ से लेके पूरी यहाँ तक, तो ये एक हो गई। फिर ये वर्टिकल है, देखिए ये भी वर्टिकल है, यहाँ पे, यहाँ पे भी वर्टिकल है, तो यहाँ पे ये दो हो गई। अब देखिए ये वर्टिकल यहाँ से और यहाँ ऊपर तक गई है, तो ये एक ही लाइन count करेंगे, तो वर्टिकल में ये पूरी एक लाइन, तो कितनी हो गई? वन टू थ्री, ठीक है। अब ये देखिए फोर, ये छोटी वाली, ये भी वर्टिकल लाइन है, और फिर यहाँ पे ये लास्ट वाली लाइन, ये भी वर्टिकल है, देखिए ये वर्टिकल है, तो इस तरह से कितनी हो गई? वन टू थ्री फोर फाइव। मतलब क्रम से करना है, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि बिल्कुल क्रम से करना है। तो कितनी हो गई? दो और तीन पांच हो गई, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं फाइव, ठीक है, तो यहाँ पे हमने फाइव लिख लिया, ओके। अब देखिए ये फाइव हो गई। अब हम देखें स्लेंटिंग लाइन। स्लेंटिंग लाइन को देखिए, स्लेंटिंग लाइन को बहुत ही ध्यान से गिनना है, और हम यहीं से कोशिश करते हैं टॉप से, ठीक है। जैसे वो त्रिभुज वाली आकृति जो थी उसमें हमने बॉटम से बता दिया था, लेकिन हम टॉप से ही कर रहे हैं, तो इसको भी टॉप से करते हैं। तो देखिए यहाँ पे स्लेंटिंग एक तो तिरछी लाइन ये गई है यहाँ से यहाँ तक, तो इसको वन, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से लेके यहाँ तक ही करेंगे इसको, ये वाला count नहीं करेंगे, नहीं तो गलत हो जाएगा क्वेश्चन, क्योंकि देखिए ये लाइन यहां से यहां तक ही गई है, इसका स्टार्टिंग और पॉइंट यहां है और एंडिंग पॉइंट यहां है। यहां से क्या हुआ, ये रेखा एकदम यहां पे बेंड हो गई है, अलग हो गई है, तो ये रेखा अलग count होगी। इसमें यही ध्यान रखना होता है, डायरेक्शन का ध्यान रखना होता है, सीधी जा रही है या बेंड हो रही है। अब बेंड हो रही है तो ये पॉइंट अलग हो गया, ये सरल रेखा, ये जो है सरल रेखा अलग count की जाएगी। तो एक तो ये हो गई तिरछी वाली, ठीक है, एक और एक दो, दो और एक तीन। अब देखिए यहां पे भी ये बेंड हो रही है तो ये भी अलग count करेंगे, तो अभी कितनी हुई, वन टू थ्री। अब यहां पे देखिए फोर, ये फोर हो गई। अब हम यहां पे देखते हैं तिरछी रेखाएं नीचे वाली figure में कितनी है, फोर के बाद फाइव ये वाली, और फिर ये देख, ये देख रहे हैं ये भी तिरछी रेखा है, ठीक है, तो ये कितनी हो गई सिक्स। और फिर यहां पे देखिए ये तिरछी रेखा है, तो अब देखिए count कर लीजिए फिर से, वन टू थ्री फोर, फिर फाइव, फिर सिक्स, और फिर यहां पे सेवन, ये सेवन हो गई, ये भी स्लेंटिंग, और ये वाली देखिए ये भी तिरछी है तो ये एट, यानी one two three four five six seven eight. तो इस तरह से कितनी हो गई, एट स्लेंटिंग लाइन हो गई। तो कितनी हो गई, पाँच और चार नौ और आठ सत्रह, सेवनटीन ये लाइन, सेवनटीन straight lines हो गई। तो इस तरह से आपने देखा कि क्वेश्चन को अगर ध्यान से किया जाए तो कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा और कम से कम समय में होगा। बस प्रैक्टिस करनी है, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही कम टाइम लगेगा। तो मुझे आशा ही नहीं बल्कि पूरा भरोसा है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। So please like, subscribe and share. Thank you, thank you very much.